जैशी कृष्णा दोस्तो बियसरा फैमली में आपका स्वागत है दोस्तो कार्तिक का महिना सबसे ही शेष्ट मास माना जाता है और इसमें भी तुलसी पूजन तुलसी पर दीप दान करना सबसे अधिक महतुम बताया गया है क्योंकि शीहरी विश्णू को तुलसी जी बहुत ही प्रियमानी गई है और आज की वीडियो में हम तुलसी पर किया जाने वाला एक ऐसा अधुद उपाय बतारे जिसके करने से आपकी जो मनो कामना है वो शीगर ही पूरी होगी दोस्तो वैसे तो इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं विशेष रूप से एकादशी के दिन पुरण मासी के दिन तुलसी का बहुत अधिक महत्यु माना जाता है तो आप किसी भी शुप दिन में इस उपाय को अवश्य करके देखें देखना आपको 100% इससे लाब मिलेगा और कार्तिक मास के एकादशी के दिन विशेष रूप से तुलसी का पूजन अवश्य करें औ और इस दिन तुलसी का पूजन अवश्य करना चाहिए हिंदु धरम में बहुत अधिक महत बताया जाता है जिस घर में तुलसी का पुजन होता है उस घर में कभी भी देखें नकारात्म कुर्जा yakha का वास नहीं होता वैस्त दोष नहीं होता उस घर में सुखस कम्रिद्धी का अगमन सदेव बना रहता है और कार्तिक मास के का छावर का कलावा ले ले कोई भी पीला दागा ले ले नहीं तो धोड़ी सी हल्दी में मतलब हल्दी घोलक कर आपको उसे पीला कर लेना और उसको थोड़ी देर हवा में रखके सुखा ले और भगवान कृष्ण के सामने बैट कर आपको देखे 108 गांट उस कलावे में लगानी है यानि अपनी जो भी इच्छा है आपको देखे अपनी एक इच्छा के लिए इस उपाय को करना है अपनी कोई भी एक मनो कामना को ध वासुदेवाय नमा या राधा कृष्ण राधा कृष्ण या ओम क्लीम कृष्णाय नमा किसी भी मंत्र का आपको एक माला का जाप अवश्य करना है अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का जाप करें और उस धागे में आपको 108 गांट लगा दे देनी है और भगवान कृष्ण को उस कलावे को अरपित कर देना है और उनसे अपनी प्रातना अवश्य बोलनी है उसके बाद इस धागे को आपको उठा लेना है और इस दिन तुलसी जी का पुजन अवश्य करें जल अरपित करें उन्हें तिलक चंदन अवश्य ही अब करना है और उस धागे को आपको तुलसी पर लपेड देना है दोस्तों अपनी इच्छा बोलते हुए आपको मत्थागा लपेड देना है और तुलसी की आपको साथ परिक्रमा ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए अवश्य अरपित करें और पात में थोड़ा सा जलने अपना नाम और गोतर का उच्चारन करें और जिस भी मनोकामना के लिए आपने मतलग इस उपाय को किया है उसको बोल कर आपको तुलसी के गंबले के पास ही उस जल को छोड़ देना है दोस्तों इस तरह से इस उपाय को करना है और जैसे ही आपकी म पुजन अवश्य करें और इस उपाय को करके जरूर देखें तो आपकी जो मनोकामना है बहुत ही शीग्र पूरी होती है क्योंकि भगवान कृष्णी की सबसे प्रिय तुलसी मानी गई है अगर हम तुलसी माता पर अपनी अर्जी लगाते हैं तो आपकी जो इच्छा है ब बहुत ही शीग्र पूरी होती है दोस्तों इस उपाय को करें और लाप्राप्त करें आप सभी को जैशी रिश्मा